नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स नाइन न्यूस और नेक्स नाइन न्यूस में आपका स्वागत है जिगनेश मेवानी गुजरात में एक सामाजिक कारे करता है जिन्होंने एक स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में बढ़गाम विधान सबाचीट से 2017 में चुनाव लड़ा और जीत हासिल की थी दलित परिवार से होने के कारण मेवानी को दलित अधिकारों का नेता माना जाता है उन्होंने तथा कथित गोर अक्षक द्वारा उना गाओं में दलित आदमियों पर हुए खातक हमले के बाद एहमदाबाल से उना तक दलित असमता यातरा के विरोध मार्च के अगुवाई की थी मार्च में 20,000 दलितों ने विरोध प्रदेशन में भाग लिया और एक दलित महीला भी शामिल थी जिन्होंने गाएं के शवों को निकानने का काम छोड़ने का बादा किया यहाँ पर अगर हम बात करें कि जिगनेश मिवानी की जो जन्म तिती है वो 11 दिसंबर 1982 है और उनके जन्म स्थान के बारे में बताएं तो एहमदाबाल गुजुराज में उनका जन्म हुआ है पार्टी का नाम कि अगर उनका बताएं आपको तो वो इंडिपेंडेंट पार्टी से हैं और अगर उनके विवसाय की बात करें तो वे एक राजनेता और कारे करता है उनके पिता का नाम नट्वरलाल शंकरलाल परमार है, माता का नाम चंदरबेन है और तीवन साथी के बारे में अभी कुछ उन्होंने इस बात के बारे में बताया नहीं है अगर उनकी बात करें यहां पर कि उनके जो रोचक तत्य हैं, उन्होंने कॉंग्रेस और आपके समर्थन से एक निर्दलिय उम्मीदवार के रूप में 2017 का विधान सबेचुनाव लड़ा, उन्होंने पत्रकारिता में डिप्लोमा प्राप करने के बाद एक गुजराती पत्र का अभियान के लिए एक पत्रकार के रूप में काम किया, 2017 की अगर हम बात करें, उन्होंने वड़गाम से 2017 का विधान सबेचुनाव लड़ा और भाजपा के विज़ा कुमार चक्रवर्थी को 19,696 मतों के अंतर से हरा कर जीत हासिल की, 2004 में उन्होंने अभियान एक गुज तो बता दे आपको कि जिगनेश मेवानी ने अभी इस बात पर कोई खुलासा नहीं किया कि आखिर उनका जीवन साथी कौन बनने वाला है और वो भविश्य में इस चीज़ को लेकर कब शादी करने वाले हैं, लेकिन अगर यहाँ पर आपको बता दे कि जिगनेश मेवानी गुजराज बिधान सुबा के सदस्य भी हैं, उन्होंने समाजी कारेकरतर वकील के रूप में भी काम किया है और अगर यहाँ पर आपको बता दे कि यहाँ उनके करियर की बात तो गुजराज के सोरास्ट इलागे के उना गाहों में दलित लोगों पर हमला होने के बाद गा और अगर यहाँ पर हम बता दे की और आम आदमी पार्टी का समर्थन भी किया था तो देखिए यहाँ पर अब यह चीज देखने वाली बात है कि जगनेश मिवानी का जो जीवन साती है इस चीज का वो कब खुलासा करेंगे ऐसी ही तमाम ख़बरों के लिए जुड़े रह हीएगा नेक्स्ट नाइन न्यूस के साथ हैन्यवाद